नमस्कार दोस्तों, welcome to king in kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही खास स्नैक्स रेसिपी लेके आया हूँ, चिवड़ा मटर इन बिहारी स्टाइल। कहते हैं कि बिना इसके बिहारियों की शाम अधूरी रह जाती है। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले एक बड़ी कढ़ाई, उसमें हम तेल गर्म कर लेंगे। मैं यहाँ तीन टेबल स्पून सरसों का तेल यूज़ कर रहा हूँ। इसमें हम डालेंगे दो प्याज। हमें प्याज को बहुत ही पतला काटना है और मैक्सिमम ट्राई करेंगे कि इक्वल साइज़ हम काटें इसको। फिर हम इसमें डालेंगे नमक और इसे अच्छी तरह हम फ्राई कर लेंगे। हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक इसका रंग चेंज होकर डार्क ब्राउन ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि इसका रंग थोड़ा चेंज हो गया है, ये बहुत ही ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे साढ़े तीन कप पोहा। इस रेसिपी के लिए हमें ड्राई पोहा यूज़ करना है। पोहा डाल के इसे हम अच्छी तरह हिलाएँगे और इसे तकरीबन 15 से 20 मिनट तक हमें इसे बहुत ही धीमी आंच में इसे फ्राई करना है, रोस्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि पोहा जब अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा तो ये थोड़ा फूलना शुरू हो जाएगा और ये क्वांटिटी भी दस का ज़्यादा हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि पोहा अच्छी तरह पक चुका है। इस स्टेज पे हम इसे अलग से निकाल के रख लेंगे और फिर से उसी कढ़ाई पे हम थोड़ा और तेल गर्म कर लेंगे। यहाँ मैंने फिर से दो टेबल स्पून सरसों का तेल गर्म कर लिया, उसमें मैंने दो हरी मिर्च कटी हुई डाल दी है। फिर हम डालेंगे एक कप फ्रेश ग्रीन मटर, इसे भी अच्छी तरह हम फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके यहाँ अगर फ्रेश हरी मटर अवेलेबल नहीं है तो आप चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप बेकरी में जो फ्राइड ग्रीन पीस सॉल्टेड मिलता है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि ग्रीन पीस जो है वो सीजनल वेजिटेबल है, उसको आपको हर सीज़न में वो अवेलेबल नहीं है। लेकिन आपको स्वाद में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि जो स्वाद हमें फ्रेश ग्रीन पीस से मिलती है वो स्वाद हमें बेकरी से खरीदी हुई फ्राइड मटर से नहीं मिलेगी। जब ये अच्छी तरह फ्राई हो जाए तब हम उसे एक छलनी से इसे अलग से निकाल लेंगे। मटर निकालने के बाद जो तेल बच गया है हम उसमें पीनट्स फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों, आपको अब अगर उसका ऑथेंटिक बिहारी टेस्ट चाहिए तो आपको सरसों का तेल ही इसमें यूज़ करना पड़ेगा। इसे हमें जब तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर भी चेंज ना हो जाए और थोड़ा डार्क ब्राउन ना हो जाए। जब इसका रंग डार्क ब्राउन हो जाए तब इसमें डालेंगे पोहा और हरी मटर जो हमने पहले फ्राई करके रख ली थी। पोहा और मटर डालने के बाद हमें इसे तकरीबन पाँच मिनट तक धीमी आंच में फ्राई करते रहना है।
ताकि जो बाकी का जो बचा हुआ तेल है वो अच्छी तरह इसमें कोट हो जाए। तो यहाँ मैं सरसों का तेल यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए आप देख सकते हैं रंग इसका थोड़ा येलोइश है। तो अगर आपको सरसों का तेल पसंद नहीं है तो आप और भी कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। और येलो रंग के लिए आप चाहिए तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपको ऑथेंटिक बिहारी टेस्ट चाहिए तो आपको जैसे मैंने रेसिपी बताया आपको वो फॉलो करना पड़ेगा। तो आप सरसों का तेल ही यूज़ कीजिएगा। दोस्तों, चिवड़ा मटर इन बिहारी स्टाइल बन के रेडी हो गया है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट भी दीजिएगा। Thank you.